नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, हम आप सभी को एक बहुत ही बड़ी महत्वपूर्ण राज की बात बताने वाले हैं। जी हां दोस्तों, ये राज की बात दोस्तों आपका जिंदगी स्वर्ग से भी सुंदर बना देगी। आपका किस्मत सातवें आसमान में चमकने लगेगा। जी हां दोस्तों, हम आप सभी को बता दें कि यह एक महिला आपके हाथ से जाने वाली है। जी हां दोस्तों, यह महिला कोई ऐसी वैसी महिला नहीं है। दोस्तों, यह महिला आपका भाग्य बदलने वाली वह लक्ष्मी का रूप है, जो कि दोस्तों आपकी किस्मत में आने से आपका किस्मत ही चमक जाएगा, आपका भाग्य ही बदल जाएगा। जी हां दोस्तों, एक प्रकार से कहें तो दोस्तों, यह महिला आपके घर में आते ही आपका घर धन दौलत रुपया पैसा से भर जाएगा। आपको वह ऐसो आराम मिलने लगेगा जो दोस्तों आप कभी सपने में भी नहीं सोचे थे। गांव मोहल्ले के लोग भी बोलने लगेंगे कि वह किस्मत हो तो ऐसी सर दुश्मन आपका देखकर होश हवास उड़ जाएगा, आपका वह उम्मीद जाग उठेगा जो दोस्तों आप सपने में देखे होंगे। जी हां दोस्तों, सिर्फ यह महिला आपके जीवन में आने से दोस्तों इस महिला में वैसी गुण है, वैसी दिव्य शक्ति है जो कि दोस्तों अनहोनी को भी होनी कर देगी। जहां दोस्तों एक प्रकार से इस महिला में वह गुण है जो कि दोस्तों जिसके भी किस्मत में इस महिला का वास हो जाए उसकी किस्मत बदल जाएगा। तो दोस्तों इस महिला को आप बिल्कुल ही अपने हाथ से जाने मत दीजिएगा। जी हां दोस्तों, इस संकेत को आप जरूरी समझ लीजिएगा, नहीं तो दोस्तों आप बाद में बहुत ही पछताएंगे, आप जीवन भर रोते रहेंगे। जी हां दोस्तों, हम आप सभी को बता दें कि यह महिला आपका जीवन स्वर्ग बना देगी। यह महिला आपकी किस्मत का कोहिनूर का हीरा है। और दोस्तों, यह महिला आपसे ज्यादा दूर नहीं है, आपकी बहुत ही करीब है, लेकिन आप उन्हें अभी तक देख नहीं पाए हैं, उनसे अभी तक आप अनजान हैं। लेकिन वह कहते हैं ना कि किस्मत का खेल ही निराला होता है। जी हां दोस्तों, किस्मत में जो लिखा होता है वही मिलता है। और दोस्तों, आपका किस्मत में यही महिला से किस्मत बदलने का योग लिखा था, जो कि दोस्तों इस जन्म में आपको मिलने वाला है। तो दोस्तों, इस वीडियो को आप बिल्कुल ही मिस ना करें और बिल्कुल ही ध्यान से और अकेले में ही देखना। जी हां दोस्तों, ये वीडियो आपके लिए बहुत ही खास है। इस वीडियो में ऐसी ऐसी सच्चाई बताई गई है जिनको सुनकर आपके पैरों तले जमीन खिसक जाएगी, आपको यकीन ही नहीं होगा। इसलिए वीडियो पूरा देखें और अंत तक वीडियो में बताएं कि हर एक बात को विस्तार से जान ले। तो मित्रों, वीडियो को प्रारंभ करते हैं भगवान श्री कृष्ण के द्वारा बताए गए एक महत्वपूर्ण ज्ञान के साथ। तो दोस्तों, भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि अर्जुन, इस संसार का सबसे सुखी इंसान वह इंसान है जिसे भरपूर प्रेम और विश्वास मिलता है, लेकिन इस संसार का सबसे दुर्भाग्यशाली इंसान वह इंसान है जिसे धोखा और अविश्वास मिलता है। तो मित्र, भगवान श्री कृष्ण का कहने का मतलब यह है कि इंसान यदि अपने।
जीवन में सब कुछ हासिल कर ली, कितनी ही धन दौलत, कितनी ही सुख सुविधाओं की चीज है अपने आसपास इकट्ठी कर ली, फिर भी यदि वह प्रेम में धोखा खा जाता है तो वह अपने जीवन में बहुत अधिक दुखी हो जाता है। संसार से उसका मन उठ जाता है। तो मित्रों, हमारे लिए यह बहुत आवश्यक है कि हम अपने आसपास के लोगों को अच्छी तरह से पहचान लें तो धोखा खाने से बच सकते हैं। भगवान श्री कृष्ण का सुंदर विचार यदि आपको पसंद आया हो, वीडियो को एक प्यारा सा लाइक करें और पूरे भक्ति भाव के साथ कमेंट में जय श्री कृष्णा राधे राधे अवश्य लिखें। दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपके जीवन से जुड़ी कुछ ऐसी सच्चाई हम आपको बताने जा रहे हैं जो आपके होश उड़ा देंगे, आपके पैरों तले जमीन खिसक जाएगी। आपके जीवन में कुछ ऐसी परिस्थितियां बन रही हैं जो आपके लिए बहुत ही घातक है और उन परिस्थितियों को आपको जान लेना बहुत ही आवश्यक है, वरना आप अपने जीवन का बहुत बड़ा धोखा खा जाएंगे। तो कुछ लोग ऐसा सोच रही होंगी मित्रों की हमारे जीवन में तो कई लोग हैं जो हमारे रिश्ते हमसे जुड़े हुए हैं, तो कौन सा भाई इंसान है जो आपको धोखा देने जा रहा है। हम आपको बता दें कि हम आपको आज एक ऐसी स्त्री के बारे में बताएंगे जो अंदर ही अंदर आपको धोखा दे रही है, लेकिन बाहर से आपको बिल्कुल भी पता नहीं लग रहा है। तो हम आपको कुछ ऐसी बातें बताएंगे जिनसे आप बड़े आराम से जान जाएंगे कि वह कौन स्त्री है जो आपको धोखा दिए जा रही है और आपको बर्बाद करना चाहती है। तो वीडियो को बिल्कुल भी मिस ना करें, शुरू से लेकर अंत तक देखें। एक एक मिनट वीडियो कब बहुत ही आवश्यक है। मित्रों, यह समय आपके जीवन में उतार चढ़ाव का समय है। आपके जीवन में परिस्थितियां कठिन से कठिन होती चली जा रही हैं, सफलताओं से आभूषण दूर हैं। हालांकि आप प्रयास बहुत करते हैं, ऐसा नहीं है कि आप मेहनत नहीं करते हैं, आप पूरे दिलो जान से मेहनत करते हैं, सच्चे दिल से आप मेहनत करके परिणाम हासिल करना चाहते हैं, लेकिन आपको मनचाही सफलता अभी प्राप्त नहीं हो पा रही है। आपके ग्रहों की चाल कुछ ऐसी बन रही है दिनेश गुर्जर, कुछ इस प्रकार का होता है कि आपको संघर्ष अधिक करना पड़ रहा है और फल बहुत ही कम प्राप्त हो रहा है, या फिर कभी-कभी तो होता ही नहीं है। तो आपके जीवन में इन सब परिस्थितियों से छुटकारा कैसे प्राप्त होगा, यह सब कुछ आपको बताने जा रहे हैं। वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है, देखते रहिए। मित्र लोग व्यापार करते हैं, उनके जीवन में थोड़ी सी कठिनाइयां कम हैं। व्यापार में वैसे तो परेशानियां बहुत हैं, लेकिन व्यापार ठीक ठाक चल रहा है और छोटी मोटी समस्याएं अवश्य आती हैं, लेकिन उनसे आप बड़े आराम से बाहर निकल जाते हैं। आपको व्यापार में किसी को उधार नहीं देना है। आपको यह याद रखना है कि यह समय किसी प्रकार की लेन देन के लिए बिल्कुल भी सही नहीं है। यह मित्रों, राहु का ग्रह गोचर कुछ इस प्रकार हो रहा है जो आपको आगे चलकर बहुत बड़ा।
धोखा या बहुत बड़ी परेशानी में डालने जा रहा है, तो आपको इस समय किसी भी प्रकार के बड़े लेन देन से सतर्क रहना है, दूरी बनाए रखना और बड़ी निवेश में भी आपको नहीं फंसना है। यदि आप किसी बड़े निवेश के बारे में सोच रहे हैं तो आप थोड़ा सा रुक जाएं और कुछ समय का इंतजार कर ले, उसके बाद ही आगे बढ़े। हम आपको यह कहेंगे कि किसी भी बड़ी निवेश करने से पहले आपको अपने घर के बड़े बुजुर्गों से सलाह मशवरा करना चाहिए या फिर आपको अनुभवी लोगों के संपर्क में आना चाहिए जो सचमुच में आपकी भलाई चाहते हैं। उनकी सलाह से ही आप किसी बड़े निवेश को करें। जी हमें तो दोस्तों यह समय आपका दूसरों पर निर्भर रहना बहुत ही खतरनाक होने वाला है। आपको अपने कार्यों की जिम्मेदारी स्वयं उठानी होगी। किसी और पर आप भरोसा करेंगे तो आपका कार्य सौ प्रतिशत बिगड़ ही जाएगा। जी हमें तो आपको अपने कार्य की जिम्मेदारी खुद उठानी होगी। मेहनत से अब आपको पीछे नहीं हटना है। जब भी हमारी ग्रहों की चाल में नकारात्मक होती है, हमारे जीवन की परिस्थितियां खराब होती है, तब हमें मेहनत ही एक ऐसा हथियार है जिसका उपयोग कर कामयाबी हासिल हो सकती है। तो मित्रों, आपको अब अपनी कार्य की जिम्मेदारी खुद उठानी है, जो इस समय आपके घर वातावरण भी थोड़ा बहुत नकारात्मक हो सकता है, लेकिन आपको परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। इस समय आप कोई भी प्रयास करेंगे तो आपके लिए परिणाम नकारात्मक ही आएंगे। यानी आप किसी का अच्छा करने की कोशिश करेंगे लेकिन आपके हाथों से हो जाएगा बुरा और आपको बुरा ही हाथ में मिलेगी। तो हम आपको यह सलाह देंगे, इस समय आप कुछ भी बड़ा करने की कोशिश ना करें, बस अपने जीवन पर और अपने कार्यों पर अपना ध्यान बनाकर अपने बजट का भी आपको इस समय विशेष ख्याल रखना है, क्योंकि आप फिजूल खर्ची में भी फंस सकते हैं। जी हमें तो वैसे तो आपकी आमदनी के स्रोत अभी कम ही चल रहे हैं, यानी आपकी आमदनी अभी कम ही है, फिर भी आप खर्च करने के मामले में कभी-कभार लापरवाही अवश्य दिखा देते हैं, जिससे आपका बजट गड़बड़ा जाता है और आपके जीवन में परेशानियां प्रवेश कर जाती हैं। इस समय आपका अपने भाइयों से भी अपना बहुत मनमुटाव हो सकता है, तो हम आपको सलाह देंगे कि आपको किसी से भी किसी प्रकार की चर्चा करते समय बहस में नहीं पड़ना है। यदि माहौल बेहतर बनने लगता है तो आपको वही स्थान छोड़ देना है, वरना आप अपनी ऊर्जा और अपना समय दोनों ही बर्बाद करेंगे। इस समय आपको उतावली कौन से भी काम नहीं लेना है। आपको बड़ी गंभीरता से पूरे मामले को समझना है और सोच समझकर ही कदम बढ़ाना है। यदि आप उतावलापन दिखाएंगे तो आपके जीवन में विपत्तियों की बाढ़ आ जाएगी।
आपके बने हुए काम भी बिगड़ते चले जाएंगे। जी हां मित्र, किसी भी कीमत पर आपको उधार नहीं देना है। इस समय दिया गया था ना, और आपको वापस कभी भी नहीं मिलेगा, और यदि मिलेगा भी तो आपके रिश्ते खराब करवा देगा, जिसका मित्रों आपको किसी भी प्रकार का धन किसी को भी उधार नहीं देना है और व्यक्तिगत जरूरतों के लिए भी आपको धन उधार नहीं लेना है। ये मित्रों, जिस प्रकार धन जाना बुरा होता है, उसी प्रकार उधार का धन आना भी बुरा होता है। जी हां मित्रों, आपको जो भी आपके पास है, बस इतने में ही काम चलाने की आदत डालनी होगी। समय अवश्य ही पत्रिका कुछ समय के बाद आपके ग्रहों की चाल बहुत सुंदर होने जा रही है। आप हमारा यकीन करिए, मैं तो कुछ समय के बाद आपका समय इतना सुंदर होने जा रहा है कि आपके पास इतनी खुशियां आएंगे, क्या आपको यकीन नहीं होगा कि आपका जीवन तो इतनी पी रहा हूं, शिपरा हुआ था, अब अचानक क्या हो गया। मित्र, सब कुछ ग्रहों की चाल पर निर्भर करता है। इंसान तो हर वक्त प्रयास करता है, लेकिन कभी विफलता मिलती है और तभी सफलता मिलती है। आपके जीवन में भी सफलता पाने में अभी थोड़ा सा समय है। जैसे ही ग्रहों का गोचर है वह सकारात्मक होगा, आपके पक्ष में होगा, आपके जीवन में सफलताओं का भी प्रवेश होगा। तो मित्र, आपको ऐसे इंसानों से भी बचकर रहना है जो आपका दुरुपयोग करते हैं, आपकी भावनाओं का लाभ उठाते हैं। जहां मित्रों, आप अपने मित्र और शत्रु की पहचान करने में थोड़ी सी कच्चे हैं और आपके सामने यदि कोई अपना दुख ना रोता है, मगरमच्छ के आंसू की वह आता है, तभी आप उसे प्रभावित हो जाते हैं और उसके लिए कुछ भी करने के लिए राजी हो जाते हैं। ये स्थिति आपके लिए बहुत बुरी है, क्योंकि आपके दुध आपकी इस स्थिति को अच्छी तरह से जानते हैं, विभाग चुके हैं कि आप किस तरह के इंसान हैं, तो भी आपका लाभ उठाने के लिए ऐसी स्थिति बना देते हैं और आपका दुरुपयोग हो जाता है। हालांकि आप अच्छी तरह से जानते हैं कि यह इंसान भरोसे के काबिल नहीं है, फिर भी आप उसके दिखावटी भावनाओं में बह जाते हैं और अपना शोषण करवा लेते हैं। तो आपको ऐसे इंसानों से भी बदतर रहने की आवश्यकता है। इस श्रेणी में आपकी कुछ मित्र और रिश्तेदार शामिल हैं। ये मित्र अक्सर लोग आपसे धन उधार लेकर वापस नहीं करते हैं, आपको परेशान करते हैं, चक्कर कटवाते हैं। कभी-कभी तो आप उस धन को भूल ही जाते हैं कि आप उस तरीके के इंसान नहीं हैं जो किसी के पीछे ज्यादा समय तक हूं मैं और किसी के बिना मतलब मैं चापलूसी करें। जी, हमें तो आपके अंदर बहुत अधिक स्वाभिमान है। आप अपनी संतों पर अपना जीवन जीना पसंद करते हैं। परिस्थितियां विकट आपस में ही कहीं झुकना पसंद नहीं करते हैं। ये आपके सद्गुणों में से कुछ गुण हैं। जी हाँ मित्रों, हम आपको बताने जा रहे हैं कि वह कौन सी स्त्री है जो आपको लगातार धोखा दिया जा रही है।
अंदर ही अंदर आपका शोषण कर रही है और वह स्त्री आपको भावनात्मक रूप से इतना अधिक पहचानती है कि आपकी भावनाएं ना बदले, इसके लिए पहले ही तैयारी करके बैठती है और मगरमच्छ के आंसू बहाती है और आपका शोषण करती चली जा रहे हैं। तो दोस्तों, हम आपको बता दें कि वह वह स्त्री है जो हर वक्त आपके साथ रहती है। वह आपके कार्यस्थल पर भी हो सकती है, आपके घर में भी हो सकती है, आपकी सहकर्मी भी हो सकती है या आपके नीचे काम करने वाले कर्मचारी भी हो सकती है। उस स्त्री की सबसे बड़ी पहचान यह है कि वह स्त्री हर वक्त आपकी चापलूसी करने की कोशिश करती है। आपको कभी-कभी ऐसा एहसास भी होता है कि यह ग्रुप तो आपके अंदर है, अभी नहीं तब फिर वही स्त्री ओनन करो कि आपके सामने आपकी तारीफ कर रही होती है। आपके मन में इन सब बातों के लिए कभी-कभी थोड़ा सा बहन अवश्य पैदा होता है, लेकिन आप भावनाओं में बह जाती हैं। यह मित्रों और वह स्त्री अपने आकर्षण का आपके सामने अत्यधिक प्रदर्शन भी करती है और वह चाहती है कि आप उसकी तरफ आकर्षित हों और उसे प्रभावित। मैं तो आपको बहुत सतर्कता से पहचान करनी है, ऐसी कौन सी स्त्री है जो आपके आसपास रहकर हमेशा आपसे बस मदद की मांग करती रहती है, रुपए पैसे को लेकर आपका लगातार शोषण करती चली आ रही है, आपसे तरह तरह की चीजों की डिमांड करती रहती है। मित्र, ऐसी स्त्री आपका कभी भला नहीं चाह सकते। वह मन ही मन आपका शोषण कर रही है, आपको धोखा दे रही है। आप अपनी सहज बुद्धि का प्रयोग करें। आप बहुत ही बुद्धिमान हैं, बड़े आराम से अब पता लगा लेंगे। यदि आप बाबू को कर सोचेंगे तो आपको कभी पता नहीं चलेगा, लेकिन यदि आप अपनी भावनाओं से ऊपर उठकर विचार करेंगे तो आपको तुरंत जवाब मिल जाएगा कि वह कौन सी स्त्री है। नाम तक आपको पता चल जाएगा। जब आपको पता लग जाए तो आप तुरंत ही कोशिश थी कि अपना पीछा छुड़ा ले, वरना आप बर्बादी की ओर बढ़ रहे हैं। आपकी बर्बादी निश्चित है। तो ये जानकारी आपको पसंद आई हो तो कमेंट में पूरे भक्ति भाव के साथ जय मां काली लिखना बिल्कुल भी ना भूलें। जिसके साथ हो माता काली, उसका कोई बाल भी बांका नहीं कर सकता है। मिलते हैं अगले ज्ञानवर्धक वीडियो में, तब तक के लिए।